ओम श्यान्ती, 30 अगस्त 2024 के इश्वरिय महवाक्य, पहले सुनते हैं मुरली के मुख्य पोइंट्स, बाबा ने कहा, अभी बाकी थोड़े रोज हैं, यहां तो रहना नहीं है, इसलिए जल्दी जल्दी मुझे याद करो, तो तुम्हारा जन्म जन्मांत्र के पापों का संकल्प विकल्प आए, या तुफान आए, चाहे सारी रात संकल्पों में नेंद फिट जाए, तो भी डरना नहीं, बहदूर बनना है, फिर बाबा ने कहा, बहुत बच्ची ऐसे हैं, जो याद नहीं कर सकते, फिर तंग होकर छोड़ देते हैं, माया से युद्ध करते नह समझा जाता है, राजधानी सापन हो रही है, तो नापास भी बहुत होंगे, गरीब प्रजा भी तो चाहिए न, तुम्हें बहुत खुशबुदार फूल बनने की मेहनत करनी है, पढ़ाई अच्छी रिती पढ़, होश्यार बन, फिर औरों को पढ़ाना है, तुम बच्च भी नहीं बनेगे, लास्ट में बाबा ने कहा, तुम सबको सुंधर बना कर, मैं साथ ले जाने आया हूँ, यह भारत फिर सुंधर बनने वाला है, तुम बच्चों को पहले स्वियम सुंधर बन, फिर और सबको सुंधर बनाना है, बाब तुम्हारे लिए नया घर बनाते ह तो इस पुराने घर से दिल हट जानी चाहिए, और अब सुनते हैं महवाक्यों को विस्तार से, मुरली का सार, मीठे बच्चे, तुम्हें खुशी होनी चाहिए कि दुख हरने वाला बाबा हमें सुख धाम में ले जाने आया है, हम स्वर्ग के परिजादे बनने वाले हैं, प उत्तर, कोई कोई बच्चे, फर्स्ट क्लास खुश्बुदार फूल हैं, कोई में जरा भी खुश्बु नहीं हैं, कोई की अवस्था बहुत अच्छी रहती, कोई माया के तुफानों से हार खा लेते, यह सब देखते हुए भी बाप को चिंता नहीं होती, क्योंकि बाप जानते हैं, यह सत्यूग की राजधानी सापन हो रही हैं, फिर भी बाप शिक्षा देते हैं, बच्चे, जितना हो सके, याद में रहो, माया के तुफानों से डरो नहीं, ओम शांती, मीठे ते मीठा, बेहद का बाप, मीठे मीठे बच्चों को बैट समझाते हैं, यह तो स शिक्षा देने वाला टीचर भी बहुत मीठा मीठा हैं, यहां तुम जब बैठते हो, तो यही याद होना चाहिए, बहुत मीठा मीठा बाबा हैं, उनसे स्वर्ग का वर्सा मिलना हैं, यहां तो विशाले में बैठे हैं, कितना मीठा बाप हैं, वहे खुशी दिल में होनी चाहिए, बाप हमको आधा कल्प सुख धाम में ले जाने वाला है, दुख हरने वाला है, एक तो ऐसा बाबा है, फिर बाबा टीचर भी बनते हैं, हमको सारे स्रिष्टी चक्र का राज समझाते हैं, जो और कोई समझा नहीं सकते, यह चक्र कैसे फिरता है, चुरासी जन्म कैस से पास होते हैं, यह सारा चप्टी में समझाते हैं, फिर साथ में भी ले जाएंगे, यहां तो रहना नहीं है, सभी आत्माओं को साथ ले जाएंगे, बाकी थोड़े रोज हैं, कहा जाता है, बहुत गई थोड़ी रही, थोड़ी भी अब जाए, बाकी थोड़ा समय है, इ वह खलास हो भल माया की युद्ध चलती है तुम मुझे याद करेंगे वह याद करने से हटाएगी यह भी बाबा बता देते हैं इसलिए कभी विचार नहीं करना कितने भी संकल्प विकल्प तुफान आए सारी रात संकल्पों में नेंद फिट जाए तो भी डरना नहीं है ब काब कह देते हैं यह आएंगे जरूर सुपन भी आएंगे इन सब बातों में डरना नहीं है युद्ध का मैदान है न यह सब विनाश हो जाने है तुम युद्ध करते हो माया को जीतने के लिए बाकी इसमें कोई श्वास आदी बंद नहीं करना है आत्मा जब शरीर में होत है तो श्वास चलता है इसमें श्वास आदी बंद करने की भी कोशिश नहीं करनी है हठ योग आदी में कितनी तकलीफ देते हैं बाबा को अनुभव है थोड़ा थोड़ा सीखते थे परंतु फुरसत भी हो ना जैसे आजकल तुमको कहते हैं ग्यान तो अच्छा है एक तो बाब को याद करो और चक्र को याद करो बस क्या यह डिफिकल्ट है सत्युग त्रेता में इन्हों का राज्य था फिर इसलामी बोधियादी की व्रिधी होती गई वे अपने धर्म को भूल गए अपने को देवी देवता कहना सके क्योंकि अपवित्र बन पड़े द प्रामा की प्लैन अनुसार फिर वे हिंदू कहलाने लग पड़ते हैं वस्तों में हिंदू धर्म तो है नहीं हिंदूसान तो नाम बाद में पड़ा है असली नाम भारत है कहते हैं भारत माताओं कीजे हिंदूसान की माताओं थोड़े ही कहते हैं भारत में ही इन प्रवित्र बनते हो इसले जितना याद करेंगे उतना विकर्म विनाश होते रहेंगे बहुत बच्चे हैं जो याद नहीं कर सकते हैं तंग होकर छोड़ देते हैं युद्ध करते नहीं हैं ऐसे भी हैं समझा जाता है राजधानी स्थापन होनी है नापास भी बहुत होंगे गरीब प्रजा भी चाहिए न, भल वहाँ दुख नहीं होता है, परन्तु गरीब और सहुकार तो हर हालत में होंगे यह है कल्युग, यहां साहुकार व गरीब दोनों दुख भोगते हैं, वहां दोनों सुखी रहते हैं, परंतु गरीब साहुकार की भासना तो रहेगी, दुख का नाम नहीं होगा. बाकी नंबरवार तो होते ही है, कोई रोग नहीं, आयू भी बड़ी होती है इस दुख धाम को भूल जाते हैं सत्युग में तुमको दुख याद भी नहीं होगा दुख धाम और सुख धाम की याद अभी बाप दिलाते हैं मनुष्य कहते हैं स्वर्ग था, परंतु कब था, कैसा था, कुछ नहीं जानते लाखों वर्ष की बाद तो कोई को भी याद आन सके बाप कहते हैं कल तुमको सुख था, कल फिर होगा तो यहाँ बैठ फूलों को देखते हैं, यह अच्छा फूल है, यह इस प्रकार की मेहनत करते हैं यह स्थेरियम नहीं है, यह पत्थर बुद्धी है, बाप को कोई बात की चिंता नहीं रहती हाँ समझ से हैं, बच्चे जल्दी पढ़कर सहुकार हो जाएं, पढ़ाना भी है, बच्चे तो बने हैं, प्रन्तु जल्दी पढ़कर होश्यार हो, और वह भी कहां तक पढ़ते और पढ़ाते हैं, कैसे फूल हैं, यह बाप बैठ देखते हैं क्योंकि यह हैं चेतन्य फूलों का बगीचा, फूलों को देखते भी कितनी खुशी होती हैं, बच्चे खुद भी समझ से हैं, बाबा स्वर्ग का वड़सा देते हैं, बाप को याद करते रहेंगे, तो पाप कटते जाएंगे, नहीं तो सजा खाकर फिर पद पाएंगे, उसको कहा जाता है मानी और मोचरा, बाप को ऐसा याद करो, जो जनम जनमांतर के पाप कट जाएंगे, चक्र को जानना भी हैं, चक्र फिरता रहता, कब बंद नहीं होता, जू मिसल चलता रहता है, जू सबसे आहिस से चलती है, यह बेहद का ड्रामा भी बहुत आहिस से चल कितने होते, वह हिसाब भी बच्चों ने निकाल कर भेजा है, लाखों वर्ष की बात होती, तो कोई भी हिसाब निकाल न सके, यहां बाप और बच्चे बैठे हैं, बाबा एक-एक को बैठ देखते हैं, यह बाबा को कितना याद करते हैं, कितना ग्यान उठाया हैं, औरों को कितना समझाते हैं, रडी मारते हैं, तुम हो साली ग्राम, आत्मा बिल्कुल छोटा सितारा है, उसमें कितना पार्ट भरा हुआ है, आत्मा घड़ती बढ़ती नहीं, विनाश नहीं होती, आत्मा तो अविनाशी है, उसमें ड्रामा का पार्ट भरा हुआ है, हीरा सबसे मज उस जैसा सक्त पत्थर कोई होता नहीं। जोहरी लोग जानते हैं आत्म का विचार करो कितनी छोटी हैं। उनमें कितना पार्ट भरा हुआ हैं। जो कभी भी घिस्ता नहीं है। दूसरी आत्म होती नहीं। इस दुनिया में ऐसा कोई मनुष्य नहीं जिसको हम बाप, टीचर सत्गुरु कहें। यह एक बेहद का बाप है, शिक्षक है, सबको शिक्षा देते हैं। मन मनाभव। तुमको भी कहते हैं कि कोई धर्म वाले मिले, उनको कहो अल्ला को याद करते हो ना, आत्माई सब भाई-भाई हैं। अब बाप शिक्षा देते हैं कि मामे कम याद करो, तो विकर्म विनाश होंगे बाप ही पतित पावन है यह किसने कहा आत्माने मनुष्य भल गाते हैं प्रंतु अर्थ नहीं समझ से हैं बाप कहते हैं तुम सब सीताएं हो मैं हूँ राम सब भक्तों का सद्गती दाता मैं हूँ सब की सद्गती कर देते हैं बाकी सब मुक्ती धाम में चले जाते हैं सत्युग में दूसरा धर्म कोई होता नहीं सिर्फ हम ही होते हैं क्योंकि हम ही बाप से वर्षा लेते हैं यहां तु देखो कितने धेर के धेर मंदिर है कितनी बड़ी दुनिया है क्या-क्या चीजे हैं, वहाँ यह कुछ भी नहीं होगा, सिर्फ भारत ही होगा, यह रेल आदी भी नहीं होगी, यह सब खत्म हो जाएंगे, वहाँ रेल की दरकार ही नहीं, छोटा शहर होगा, रेल तो चाहिए दूर-दूर गाउं में जाने के लिए, बाबा रिफ्रेश कर भिन-भिन पोइंट समझाते रहते हैं बच्चों के लिए, यहां बैठे हो बुद्धी में सारा ज्यान है, जैसे परम पिता परमात्मा में सारा ज्यान भरा हुआ है, जो तुमको समझाते रहते हैं, उच्च ते उच्च शान्ती धाम में रहने वाला शान्ती का सागर हम आत्माएं भी सब वहां स्वीट होम में रहने वाली हैं। स्वीट होम जहां बिलकुल शान्ती रहती हैं। फिर वहां से पहले हम आते हैं सुख धाम में। अभी तो इस दुख धाम से ट्रांसफर होते हैं सुख धाम में। बाप पावन बना रहे हैं। कितनी बड़ी दुनिया हैं। इतने जंगल आदी कुछ भी वहां नहीं हमारी राजधानी होगी। जैसे स्वर्ग का छोटा सा मॉडल बनाते हैं वैसे छोटा सा स्वर्ग होगा। क्या होना है वंडर देखो। कितनी बड़ी सुरिष्टी हैं। यहां तो सब आपस में लड़ते रहते हैं। फिर इतनी सारी दुनिया खत्म हो जाएगी। बाकी ह हमारा राज्य रहेगा। इतना सब कुछ खत्म हो यह सब कहां जाएंगे। समुद्र धर्तियादी में चले जाएंगे। इनका नाम निशान भी नहीं रहेगा। समुद्र में जो चीज जाती हैं वे अंदर ही खत्म हो जाती है। सागर हप कर लेता है। तत्व तत्व में म मिट्टी मिट्टी में मिल जाती है। फिर दुनिया ही सतोप्रधान होती है। उस समय कहा जाता है नई सतोप्रधान प्रकृती। तुम्हारी वहाँ नेचुरल ब्यूटी रहती है। लिप्स्टिक आधी कुछ भी नहीं लगाते। तो तुम बच्चों को खुश होना तुम स्वर्ग के परिजादे बनते हैं। ज्यांसनान नहीं करेंगे तो तुम देवता बनेंगे नहीं। और कोई उपाई है नहीं। बाप तो है सदा खूबसूरत। तुम आत्मई सावरी बन गई हो। माशूक तो बड़ा सुन्दर मुसाफिर है जो आकर तुमको सुन् बाप कहते मैंने इसमें प्रवेश किया है। मैं तो कभी सावरा नहीं बनता हूँ। तुम सावरे से सुन्दर बनते हो। सदा सुन्दर तो एक ही मुसाफिर है। यह बाबा सावरा और सुन्दर बनते हैं। तुम सबको सुन्दर बनाकर साथ मिले जाते हैं। तुम बच् कर दी है जो बाप के बदले श्री क्रिश्न का नाम डाल दिया है इसको ही कहा जाता है एकज भूल सारे विश्व को सुन्दर बनाने वला श्युव बाबा उनके बदले जो स्वर्ग का पहला नंबर सुन्दर बनता है उनका नाम डाल दिया है यह कोई समझ से थोड़े ही है भ तुम बताते हो, सारा कल्प ही 5000 वर्ष का है, तो बाप आत्माओं से बात करते हैं, कहते हैं मैं आधा कल्प का माशूक हूँ, तुम मुझे पुकारते आये हो, हे पतित पावन आओ, आकर हम आत्माओं, आशिकों को पावन बनाओ, तो उनकी मत पर चलना चाहिए न, मेहनत करन चाहिए, बाबा ऐसे नहीं कहते, कि तुम धंदा आदी नहीं करो, नहीं, वह सब कुछ करना है, ग्रस व्यवहार में रहते, बाल बच्चों आदी को संभालते, सिर्फ अपने को आत्मा समझ, मुझे याद करो, क्योंकि मैं पतित पावन हूँ, बच्चों की संभाल भले कर बाकी अभी और बच्चे पैदा नहीं करो, नहीं तो वह याद आते रहेंगे, इन सब के होते हुए भी इनको भूल जाना है, जो कुछ तुम देखते हो, यह सब खत्म हो जाने वाले हैं, शरीर खत्म हो जाएगा, बाप की याद से आत्मा पवित्र बन जाएगी, तो फिर शरीर भी नया मिलेगा, यह है बेहद का सन्यास, बाप नया घर बनाते हैं, तो फिर पुराने घर से दिल हट जाती है, स्वर्ग में क्या नहीं होगा, अपार सुख है, स्वर्ग तो यहाँ होता है, देलवाडा मंदिर भी पूरा यादगार है, नीचे तबस्या कर रहे हैं फिर स्वर्ग कहा दिखावें, वे फिर छत में रख दिया है, नीचे राजियों की तबस्या कर रहे हैं, उपर राज्ये पद खड़ा है, कितना अच्छा मंदिर है, उपर है अचल घर, सोने की मूर्टिया है, उनसे उपर है फिर गुरु शिखर, गुरु सबसे उपर लिखाया है स्वर्ग, तो यह देलवाडा मंदिर पूरा यादगार है, राज्योग तुम सीखते हो, फिर स्वर्ग यहां होगा, देवताईं यहां थे ना, प्रंतून के लिए पावन दुनिया अब बन रही है, अच्छा, मीठे मीठे सिकिलधे बच्चों प्रती, मात, प रुखानी बाप दादा को नमस्ते, नमस्ते, गुड मॉर्निंग, धारना के लिए मुख्ये सार, पहली पुइंट, इन आखों से सब कुछ देखते हुए, इसे भूलने का अभ्यास करना है, पुराने घर से, दुनिया से, दिल हटा लेनी है, नए घर को याद करना है, दू अंदर गोरा मुसाफिर है, ऐसे उनकी याद से, आत्मा को सावरे से गोरा बनाना है, माया की युद्ध से डरना नहीं है, विजयी बनकर दिखाना है, वर्दान, महादानी बन, फ्राक दिली से, खुशी का खजाना बाटने वाले, मास्टर रहम दिल भव। लोग अल्पकाल की खुशी प्राप्त करने के लिए, कितना समय वधन खर्च करते हैं, फिर भी सच्ची खुशी नहीं मिलती, ऐसे आवश्यक्ता के समय, आप आत्माओं को महादानी बन, फ्राक दिली से, खुशी का दान देना है, इसके लिए रहम दिल का गुण इमर्ज क करो, आपके जड़ चित्र वर्दान दे रहे हैं, तो आप भी चेतन्य में रहम दिलबन बाटते जाओ, क्योंकि परवश आत्माई हैं, कभी ये नहीं सोचो, कि ये तो सुनने वाले ही नहीं हैं, आप रहम दिलबन देते जाओ, आपकी शुब भावना उन्हों को फल स्लोगन, योग की शक्ति दवारा हर करमेंद्रिय को ओर्डर में चलाने वाले ही सुराज्य अधिकारी हैं, अच्छा, ओम शान्ति, अन्समय में हर एक बीके को दो कारिय करने हैं, वह दो विशेस कारिय बाबा ने कौन से बताए, सुनते हाज के ज्यान मोति में, कर दो कि ज्यारा को ओम्कोकारी ही कारता है, सुनते हैं, अबवार ले मौकारी हैं, चो्ड़न, भीके कौने समुतनी हैं, तर्म्कोण के लेकारी हैं, और्म्कोण में चाहरा हैं,